दोस्तो वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक करें, चेनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले पाने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ओल के बटन को प्रेस करें नवश्कार दोस्तो स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तो आज की ये खास वीडियो ठायराइड के पेशेंट्स के लिए है जी हां दोस्तो ठायराइड एक ऐसी बीमारी है जो कि आजकल बहुत सारे व्यत्ति से पिडित रहते हैं दोस्तो ठायराइड होने पर सबसे इंपोरटेंट ये होता है कि इसमें एधियात बरतनी चाहिए जी हां आजकल बहुत सारे Gaid की परिशानी से पिडित हैं ऐसे में एक क्यूशन ये सामने आता है कि ठायराइड की डायेट किस प्रकार होनी चाहिए या ठायराइड में क्या-क्या हाएं इसे जानने से पहले ये जानना आवशक है कि थाईराइट के लख्षणों को हम पेचान ले जी हाँ थाईराइट की परेशानी किसी के लिए भी एक बड़ी मुसीबत बन सकती है थाईराइट से आराम पाने के कई धंग हो सकते हैं लेकिन थाइराइड के लिए घरे लून उसके भी एक अच्छा उप्शन साबित हो सकते हैं इसके साथ थाइराइड के मरीज अपनी डायेट में कुछ ACC जो को शामिल कर सकते हैं जो थाइराइड से बचाने में बहुत जड़ा इंपोर्टेंट रोल आदा करती हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में भी हम आपको कुछ AC चीज के बारे में बतारे जा रहे हैं जिसका सेवन करने से थाइराइड की प्रोबलम धीरे-धीरे करके खत्म हो जाती है दरसल दोस्तो थाइराइड एक एंडोक्राइन ग्लेंड होता है जो की बटरफ्लाइ शेप का होता है और यहाँ गले में मौझूद होता है दोस्तो थाइराइड की परेशानी के लिए बेस्ट फूट चुनने की जरुरत होती है थाइराइट की परिशानी से आराम कई चीजों को डायट में शामिल करके भी हम कर सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो में केवर तीन एक ऐसी चीजे आपको बताने वाले हैं जो की थाइराइट रोग को धीरे-धीरे करके कम करने में बहुत ज़्यदा हैलफुल होती है अब वो कौन-कौनसी है तो चलिए जानते हैं तो दोस्तों पेले नंबर पर आते हैं अलसी के बीजों के कई प्रकार के हैल्थ फायदे होते हैं अलसी का बीज अच्छे fatty acid से भरबूर होता है जो थाइराइट की परिशानियों के लिए बहतरीन साबित होता है साथी अलसी के बीज दिल के स्वास्त को भी बढ़ावा देते हैं इससे आपका hard भी काफी ज़्यदा मजबूत रहता है अलसी के बीजों में शामिल magnesium और vitamin B12, hypothyroidism से चुटकारा दिलाने में काफी ज़्यदा helpful होते हैं और thyroid से निजात दिलाने में बहुत ज़्यदा effective साबित होते हैं दोस्तों, अलसी को अपने आहार में आपको जरूर शामिल करना चाहिए अगर आप thyroid के patients हैं तो बात करते हैं दूसरी चीज़ की जो की है अध्रक दोस्तों, thyroid से निजात पाने के लिए अध्रक का उपयोग बहुत लाबदायक माना जाता है अध्रक में उपस्तित potassium, magnesium, आदी ये सभी तत्वूद thyroid की परेशानियों से राहत दिलाने में बहुत ज़्यादा helpful होते हैं अध्रक आसानी से मिल जाने वाली चीजों में से एक है हर किसी के kitchen में उपयूक्त होता है अध्रक में anti-inflammatory गुण thyroid को बढ़ने से रोकते हैं जो कि उसकी कारिय प्रणाली में सुधार करते हैं खास तोर पर अपनी डाइट में आपको जरूर शामिल करना है thyroid की परेशानी से जो लोग परेशान हैं उनको दूद व दई का उपयोग ज्यादा से ज्यादा करने की सला दी जाती है दई और दूद में calcium, minerals, vitamin होते हैं जो कि thyroid से छुटकारा दिलाने में बहुत important role अदा करते हैं तो ऐसी situation में इन चीजों का भी आप सेवन करेंगे तो ये भी thyroid जैसी problem को दूर करने में बहुत ज़दा effective होती है तो दोस्तो ये ही थी हमारी आज की जानकारी जिसमें हमने आपको बताया कुछ ऐसी चीजों के बारे में जो कि thyroid patients के लिए जिनका सेवन करना फाइदेमन हो सकता है तो दोस्तो ये ही थी हमारी आज की जानकारी जो होती है यहीं समापत उम्मेद करता हूं वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को जोर दोबाएं देने वाद दोस्तों